तो हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका sociology classes के हमारे यूट्यूब चैनल पे। अगर आपने हमारा टेलीग्राम चैनल नहीं ज्वाइन किया है तो वह ज्वाइन कर सकते हैं, जिसका लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मिलेगा। वहाँ पर आपको डेली टेन ए एम और नाइन पी एम पर क्विज़ करवाया जाता है, तो आप ज़रूर से जुड़ें। चलिए आज देखते हैं आज का पहला प्रश्न। तो भावुकता अर्थात इमोशनलिटी प्रबल होती है परिवार में, भीड़ में, संस्था में या जनता में। तो राइट आंसर हो जाएगा बी, भीड़ में। <clears throat> तो भीड़ में भावुकता प्रबल कैसे हो जाती है? जैसे कहीं आपको अगर एक्सीडेंट हो गया, समझते हैं हम, एक्सीडेंट हो गया तो वहाँ पे व्यक्ति किसी की गलती नहीं देखता है, तो लेकिन करने वाले की गलती जरूर, मतलब सहानुभूति इस तरह से व्यक्ति जिसका एक्सीडेंट हुआ होता है उसके साथ जुड़ जाता है कि व्यक्ति उसकी गलतियों को दरकिनार कर देता है। जिसने किया होता है केवल वह दोषी दिखाई देता है। वहाँ पे जो है सोचने समझने की जो है व्यक्तियों की क्षमता खत्म हो जाती है, व्यक्ति सोचते समझते नहीं है। तो इसलिए भावुकता जो है भीड़ में बहुत ज़्यादा प्रबल होती है। अगला है, निम्न में से कौन सी सामाजिक अंतःक्रिया की दशा नहीं है? सामाजिक संबंध, संपर्क, पृथकता, संचार, संवेदन शक्ति। तो यहाँ पे राइट आंसर जो हो जाएगा पृथकता जो है, अगर आप अलग होंगे तो वहाँ पे अंतःक्रिया नहीं होगी। अंतःक्रिया करने के लिए आपको सामाजिक संपर्क करना पड़ेगा। संपर्क के माध्यम से संचार होगा, विचारों का आदान प्रदान होगा और उसमें कुछ ना कुछ आपके संवेदन जुड़े हुए होते हैं। अगला, बिरसा का संबंध निम्नांकित में से किस आंदोलन से था? मुंडा, ताना भगत, संथाल या राजमोहिनी देवी आंदोलन। तो राइट आंसर हो जाएगा बिरसा मुंडा आंदोलन के नाम से हम जानते हैं। तो 19वीं शताब्दी में यह आदिवासियों के जननायक के रूप में जाने जाते थे बिरसा मुंडा। इन्होंने अंग्रेजों के खिलाफ जो है आंदोलन किया था। अगला प्रश्न तो हट गया। अगला है, निम्न में से किस प्राचीन विद्वान ने नागरिकता से संबंधित विभिन्न प्रकारों का उत्तर ढूंढने का प्रयास किया था? कौटिल्य ने, अरस्तु ने, हीगल ने या एंजल्स ने? तो यहाँ राइट आंसर जो हो जाएगा वह होगा अरस्तु। अरस्तु नागरिकता जो है वास्तव में क्षमता या कानूनी हैसियत का नाम है जिसके कारण मनुष्य को अधिकार प्राप्त होते हैं। दूसरे संदर्भ में नागरिकता से तात्पर्य यह है कि नागरिक की वह स्थिति जो वह राज्य की सदस्य होने के नाते प्राप्त करता है। तो प्राचीन विद्वान जो अरस्तु थे, इन्होंने नागरिकता के से संबंधित विभिन्न प्रश्नों को ढूँढने का प्रयास किया। इनके अनुसार जो है नागरिक वह व्यक्ति है जिसको राज्य के कानून संबंधी विचार विमर्श, न्याय प्रबंध में भाग लेने का अधिकार होता है, ऐसा अरस्तु कहते हैं। और इन्होंने जो अपनी यह विचार दिया, यह उनकी पुस्तक थी पॉलिटिक्स, उसमें दिया है। अगला है, किसने लिखा है कि कोई ऐसी कोई वस्तु नहीं है जो अछूत को पवित्र कर सके और वे लोग अपवित्र ही जन्म लेते हैं और जीवन पर्यंत ही अपवित्र रहकर मर भी जाते हैं। के एम पणिकर, के एम मुंशी, भीमराव अंबेडकर या मुमताज अली खान। तो राइट आंसर जो हो जाएगा सी होगा। भीमराव अंबेडकर का कथन है, इन्होंने अपनी पुस्तक हु आर शूद्रास में यह बताया है कि कोई ऐसी वस्तु नहीं बनी है जो अछूत को पवित्र कर सके और वे लोग अपवित्र जन्म लेते हैं और वे जीवन पर्यंत ही अपवित्र रहकर ही मर जाते हैं। तो who was Shudras करके इनकी पुस्तक थी। अगला है, निम्नांकित में से किसने विश्व व्यवस्था का विचार समाजशास्त्र में व्यक्त किया है? George Ritter, I Wallerstein, J C Alexander या जी बॉड्रिलार्ड। तो राइट आंसर जो हो जाएगा बी। यह भी क्वेश्चन बहुत बार पूछा गया क्वेश्चन है। तो विश्व व्यवस्था सिद्धांत व वर्ल्ड सिस्टम थ्योरी जो है एमनुअल वालरस्टीन ने दिया है। तो इन्होंने वैश्विक प्रणाली के अन्य सिद्धांतकार के रूप में इन्होंने कहा है कि जो विश्व की पूंजीवादी अर्थव्यवस्था बुनियादी अंतर विरोधी से ग्रस्त है, जिसके कारण उनका जो है अंत अवश्य भाई है। भले ही शीत युद्ध के खात्मे और सोवियत संघ के पराभव के कारण फिलहाल सारी दुनिया में उसका बोलबाला हो गया है। तो ऐसा इनका विचार था। विश्व प्रणाली सिस्टम में इन्होंने यही कहा है कि जो इनमें अंतर विरोध होते हैं या बाद में कई कारणों को जन्म देते हैं, जैसे कि शीत युद्ध में हुआ था। अगला है, विकास का विश्व व्यवस्था सिद्धांत विकसित तथा विकासशील देशों के बीच संबंधों को स्पष्ट करता है। इस विश्व व्यवस्था सिद्धांत निम्न में निम्न में से कौन सा संबंधित है? G Myrdal, Wallerstein, M K Gandhi या अमर्त्य सेन। तो राइट आंसर बी हो जाएगा। वालरस्टीन का यह कथन है। इन्होंने अपनी पुस्तक जो है the capitalist economy world economic में यह बताया।
कि जो विश्व व्यवस्था है वह विकसित और विकासशील देशों में जो अंतर है उसको स्पष्ट करता है। विश्व व्यवस्था के अंतर्गत असमानता अन्यायपूर्ण सम्मिलित किया है इन्होंने कहा, जो इनके तहत जो है विश्व व्यवस्था के तहत जो विकसित देशों और विकासशील देशों के बीच असमानता है और वहाँ पे जो अन्यायपूर्ण हो रहे हैं, अर्थात करे कोई और भरे कोई और। आज के समय में जैसे हम प्रदूषण को देखते हैं, सबसे ज़्यादा प्रदूषित कौन कर रहा है? विकसित देश कर रहे हैं, लेकिन अल्प विकसित और विकसित विकासशील देशों पर जो है वो बराबर थोपी जा रही है। और इसके तहत इन्होंने तीन जो है प्रतिबिंब बताए हैं, जिसके अंतर्गत जो भी पूछा जाता है, एक केंद्र, अर्ध परिधि और परिधि। तो केंद्र के अंतर्गत उन देशों को रखा जो कि विकसित है। अर्ध परिधि के अंतर्गत विशाल देशों को सॉरी विकासशील देशों को रखा गया और जो परिधि है उसके किनारों के या छोरों के इन्होंने कहा कि ऐसे क्षेत्र हैं जो कि एकदम शोषित हैं, जहाँ एकदम गरीबी, भुखमरी आदि है। अगला है वैश्विक गाँव की अवधारणा किसने प्रतिपादित की है? Marshall McLuhan, Peter Worsley, Cohen या लैंडिस। तो राइट आंसर हो जाएगा वैश्विक गाँव की चर्चा जो करते हैं मार्शल मैकलुहन करते हैं। तो इन्होंने कहा कि जो यह संकल्पना है इनका खास करके परिवहन एवं संचार से संबंधित है। इन्होंने कहा कि जो वैश्विक परिवहन और संचार के साधन इतने तेज़ी से विकसित हो रहे हैं और एक कोने से लेकर दे, एक देश से लेकर दूसरा देश इस प्रकार से जुड़ा है जैसे कि गांव आपस में जुड़े हुए होते हैं। इसी को इन्होंने ग्लोबल विलेज कहा है कि आज दुनिया में एक वस्तु जगह जो उत्पादित की जा रही है वह दूसरे जगह आसानी से पहुंच जा रही है। तो इसकी चर्चा इन्होंने वैश्विक गांव के सिद्धांत के तहत बताई है। अगला है निम्नलिखित में से कौन सा जोड़ा सही नहीं है? A R Desai Mahua, B S Cohen Madhavpur, M S Gorhe Rampura या रास बेंगलोर। तो यहाँ राइट आंसर जो हो जाएगा वह होगा सी, या सही नहीं है। एम एस गोरे जो है रामपुरा का अध्ययन नहीं करते हैं। रामपुरा का अध्ययन करने वाले कौन समाजशास्त्री थे? तो मैसूर नरसिम्हाचार्य श्रीनिवास अर्थात एम एन श्रीनिवास ने रामपुरा गांव का अध्ययन किया है, जिसमें इन्होंने जाति का अध्ययन किया था और इनकी उसी के से जुड़ी हुई इनकी अवधारणा जो है संस्कृतिकरण भी है और रास जो है बेंगलोर से संबंधित है। अगला है कौन सा जोड़ी इसमें सुमेलित नहीं है? कैथलीन गफ जो है Tanjore, F G Bailey Bisipara, S C Dubey Shamirpet या एम एन श्रीनिवास श्रीपुरम। तो राइट आंसर हमारा डी हो जाएगा। एम एन श्रीनिवास ने श्रीपुरम के तंजौर जिले का अध्ययन न करके किसने किया था? आंद्रे वेत्तई ने श्रीपुरम के तंजौर जिले का अध्ययन किया था।
अगला है, निम्न में से सभ्यतागत परिप्रेक्ष्य का एक अच्छा उदाहरण कौन सा है? मुस्लिम भारतीय सभ्यता के आवश्यक अंग है, जनजाति भारतीय सभ्यता के अभिन्न अंग है, जनजाति सॉरी जातियाँ भारतीय सभ्यता के अभिन्न अंग है। तो सभ्यतागत परिप्रेक्ष्य का जो है उदाहरण है वह बी है कि जनजाति भारतीय सभ्यता के अभिन्न अंग है या सभ्यतागत परिप्रेक्ष्य का एक अच्छा उदाहरण है। अगला है, कौन सा युग्म भा गलत है? तो भारतीय विधा परिप्रेक्ष्य जी एस घुरिये सही है, संरचनात्मक प्रकार्यात्मक परिप्रेक्ष्य एस सी दुबे सही है, मार्क्सवादी परिप्रेक्ष्य की बात लुइस ड्यूमा नहीं करते हैं। लुइस ड्यूमा किसकी करते हैं? तो लुइस ड्यूमा भारतीय विधा परिप्रेक्ष्य से जुड़े हुए हैं, दलितवादी परिप्रेक्ष्य से अंबेडकर जुड़े हुए हैं। तो राइट आंसर यहाँ पे हो जाएगा सी, मार्क्सवादी परिप्रेक्ष्य की चर्चा को कौन करते हैं? ए आर देसाई हैं। तो लुइस ड्यूमा नहीं जुड़े हुए हैं। D P Mukherjee, A R Desai जो है मार्क्सवादी परिप्रेक्ष्य से जुड़े हैं, जबकि लुइस ड्यूमा भारत विधा परिप्रेक्ष्य से जुड़े हैं। अगला है आश्रित सिद्धांत या डिपेंडेंसी थ्योरी। डिपेंडेंसी थ्योरी जो है किससे संबंधित है? गरीब देशों का विकसित देशों पर आश्रित होना, गरीब लोगों का सरकार पर आश्रित होना, वृद्ध व्यक्तियों का अपने परिवार पर आश्रित होना, महिलाओं का पुरुषों पर आश्रित होना। तो राइट आंसर हो जाएगा ए, गरीब देशों का विकसित देशों पर आश्रित होना। तो आश्रितता का सिद्धांत विकास के मामले में तृतीय विश्व अर्थात गरीब देशों को विकसित देशों पर आश्रित होने के आधार पर प्रतिपादित किया गया है। इसमें जो तृतीय विश्व के देश हैं वह आर्थिक विकास को तब तक भली भांति नहीं समझ सकते जब तक इन देशों के जो है स्वार्थ निहित औद्योगिक देशों के बीच जो आर्थिक संबंध है उन्हें समझा नहीं जा सकता। अब आपको उदाहरण के तौर पे हम समझाते हैं। जैसे कांगो, सूडान जैसे अनेक ऐसे देश हैं जो कि उनके पास संसाधन तो हैं, जैसे खनिज पदार्थ हैं, लेकिन जो है वहाँ पे उनके उन्हें निकालने के लिए जो है उनके पास संपत्ति नहीं है, पूंजी नहीं है, जिस कारण से जो है विकसित या विकासशील देश हैं, अमेरिका, चीन जैसे देश जो हैं वहाँ की खनिज संपदा को खनन कर रहे हैं और उसका पूर्णतया लाभ स्वयं ले रहे हैं और वहाँ के सिर्फ अल्प आवश्यकताओं की पूर्ति कर रहे हैं। अगला है अधिकारी तंत्र विमुक्तिकरण डिब्यूरोक्रेटाइजेशन की अवधारणा किसने दी है? Max Weber, H J Laski, R Benedict या एच एस एन आइजेनस्टाट। तो राइट आंसर हो जाएगा डी, आइजेन टॉड द्वारा जो है अधिकारी तंत्र की विमुक्तिकरण का अवधारणा दिया गया है। इन्होंने इजराइल की नौकरशाही का अध्ययन करके यह अवधारणा दिया। इन्होंने कहा, देखा कि जो वहाँ के कर्मचारियों में थे उनकी जो प्रवृत्ति थी वह मुवक्किलों अर्थात जो मुवक्किल थे वहाँ के जो आते थे ग्राहक, उनके से जो है व्यक्ति संबंध अधिक प्रभावित करते थे, अर्थात जो उनसे जुड़े हुए व्यक्ति थे उन्हें अधिक लाभ पहुँचाने का कार्य जो है वहाँ के अधिकारी करते हैं। जैसे कि आज हम अपने यहाँ भाई भतीजावाद को देखते हैं, इस संदर्भ में देख सकते हैं इसको। अगला है, किसी संगठन की औपचारिक संरचना में निहित है वैयक्तिक भूमिकाएँ, सत्ता का प्रत्यायोजन, गुट या वैयक्तिक हित। तो राइट आंसर हो जाएगा किसी संगठन की औपचारिक संरचना में सत्ता का प्रत्यायोजन सम्मिलित होता है। सत्ता का अभिप्राय उस वैधानिक अधिकार से होता है जिसके तहत कोई भी उच्च अधिकारी अपने अधीनस्थों को आवश्यक निर्देश प्रदान करता है। अर्थात किसी संस्था में जो है वहाँ का मैनेजर जो होता है उसके पास इतनी सत्ता होती है या अधिकार होता है कि वह अपने अधीनस्थों अर्थात नीचे की तरफ अपने आदेश के का पालन करवाता है। सशक्त कार्यदल एम्पावरमेंट एक्शन ग्रुप कौन सा राज्य सम्मिलित नहीं है? राजस्थान, पंजाब, छत्तीसगढ़ या उत्तर प्रदेश। तो सशक्त कार्यदल में जो है पंजाब सम्मिलित नहीं है। सशक्त कार्यदल में जो है आठ राज्य सम्मिलित थे, जिसमें से राजस्थान, छत्तीसगढ़, उत्तर प्रदेश, झारखंड, मध्य प्रदेश, उत्तराखंड, उड़ीसा, बिहार आदि जो है सम्मिलित थे। इसके तहत क्षेत्र विशिष्ट कार्यक्रम की तैयारी के द्वारा सरकार ने इसे चलाया था। आगमन और निगमन तर्क क्या है? परिवर्त का प्रकार, निदर्शन की पद्धति, ज्ञान प्राप्त करने की पद्धति या उपयुक्त में से कोई नहीं। परिवर्त का प्रकार या निदर्शन, तो इसमें पूछा है आगमन निगमन तर्क क्या है? तो आगमन निगमन तर्क जो है ज्ञान प्राप्त करने की जो है वैज्ञानिक विधि के अंतर्गत सम्मिलित किया जाता है। इसके अंतर्गत निदर्शन जो है सैंपल इकट्ठा करने की पद्धति होती है। परिवर्त जो है परिकल्पना या चरों से संबंधित है। इससे पहले जो सशक्त कार्यदल है तो इसको हम समझ लेते हैं सशक्त कार्यदल होता क्या है। सशक्त कार्यदल उस समय जो नक्सलाइट जो जिन जिन क्षेत्रों में पाए जाते हैं थे उनके लिए वह कार्यदल बनाए गए थे। अगला है व्यक्ति का विचार शक्ति लुप्त प्राय हो जाती है कहाँ पर? सीमित समिति में, भीड़ में, श्रोता समूह में या जनता में। तो भावुकता इतनी ज़्यादा भीड़ में हो जाती है जहाँ उसके प्राथमिक विचार जो है तार्किकता लुप्त हो जाती है प्रायः।
अगला है, निम्नलिखित में से कौन सा समालोचक सिद्धांतवादी है? वेबर, मैनहीम, एडोर्नो, बोगार्ट्स। तो एडोर्नो को जो है आलोचनात्मक या समालोचनात्मक सिद्धांतवादी माना जाता है। इनके अलावा जुर्गेन हैबरमास है, हैबरमास को भी क्रिटिकल थ्योरी के लिए जाना जाता है। अगला है, सब अल्टर्न अध्ययन संप्रत्यय किसने बताया है? Karl Marx, N K Bose, Antonio Gramsci या डेविड हार्डीमैन। तो उपाश्रित, उपाश्रित का सिद्धांत या सब अल्टर्न जो है सिद्धांत किससे जुड़ा है? सब अल्टर्न पर्सपेक्टिव जो है जुड़ा है डेविड हार्डीमैन से। तो राइट आंसर यहाँ डी हो जाएगा। सब अल्टर्न पर्सपेक्टिव होता क्या है? इसके तहत ना है जो आंदोलन है या जो निम्न हैं उनके अध्ययन के लिए सब अल्टर्न, निम्न जाति आदि के अध्ययन के लिए इन्होंने सब अल्टर्न पर्सपेक्टिव का प्रयोग किया था। अग, इसके अलावा जो एंटोनियो ग्राम्सी हैं या किससे संबंधित है? प्राधान्य, प्राधान्य करके एक अवधारणा है जो है, या आधिपत्य करके एक अवधारणा है उससे जब संबंधित है। तो आधिपत्य जो है का तात्पर्य ऐसे संस्कृति या नेतृत्व से है जो शासक वर्ग से होता है। उनका मत जो था एंटोनियो ग्राम्सी का था कि जो बुर्जुआ समाज की दृढ़ता है वह प्रमुख स्रोत जो है शासक वर्ग की संस्कृति का नेतृत्व करता है, जो सनु-, जन समुदाय पे अपने मूल्य अर्थात अपने विचारों को थोपित करता है या थोपता है, ऐसा एंटोनियो ग्राम्सी का मानना था। अगला है, गुजरात की जनजातियों में देवी आंदोलन का अध्ययन किसने किया है? डेविड हार्डीमैन, रणजीत गुहा, रामचंद्र गुहा या बीबी क्लिंक। तो अपने उपाश्रित परिप्रेक्ष्य को के तहत इन्होंने जो है गुजरात के देवी आंदोलन का अध्ययन किया था। तो देवी आंदोलन था क्या कि उस समय जो है देवी देवताओं में अधिक माना जाता था। जो आदिवासी समाज थे उन्होंने देवी के एक आंदोलन किया गया जिससे देवी आंदोलन के नाम से जाना जाता है, जिसके तहत उन्होंने कोई एक महिला या युवा कन्या रहती थी जो देवी की तरह यह आदेश देती थी कि आपको मदिरा मांस आदि का सेवन नहीं करना है, जिसका पालन आदिवासी लोग करते थे।
अगला है, शास्त्रीय तथा आधुनिक समाजशास्त्रीय दृष्टिकोण के बीच मूलभूत अंतर निम्नलिखित में से दृष्टिगोचर होता है। समिष्टि से व्यष्टि के सैद्धांतिक दृष्टिकोण तक निशब्द स्थानांतरण, व्यष्टि से समिष्ट दृष्टिकोण तक उन्मूलक का स्थानांतरण, मध्यम विन्यास के सिद्धांतों का विकास या उपर्युक्त में से कोई नहीं। तो राइट आंसर जो हो जाएगा, शास्त्रीय तथा आधुनिक समाजशास्त्रीय दृष्टिकोण के मूलभूत अंतर जो है कि समिष्ट से व्यष्टि के सैद्धांतिक दृष्टिकोण तक के निशब्द स्थानांतरण होता है, अर्थात एक छोटे स्तर से बड़े स्तर तक जो है दृष्टिकोण बढ़ता जाता है। अगला है, मानवतावादी समाजशास्त्री के विचार में कौन सी महत्वपूर्ण घटनाएँ हैं जिनको सुस्पष्ट रूप से अध्ययन किया जाना चाहिए? तो वह विज्ञान जो पुनरावृत्त होने वाली घटनाओं के नियमों से शासित है, वह विज्ञान जो नियमित रूप से होने वाली घटनाओं के नियमों से शासित है, या वे अनूठी शक्तियाँ या क्रियाएँ जिनमें मानव अनुभव के क्रम में के रूप में निर्मित किया गया हो। तो यहाँ पे राइट आंसर जो हो जाएगा, जो मानवतावादी समाजशास्त्री विचार था वह कि वे अनूठी ऐतिहासिक शक्तियाँ या क्रियाएँ जिनका मानव अनुभव के क्रम में के मुख्य रूप से निर्मित किया गया हो, इसका अध्ययन किया जाना चाहिए, ऐसा मानवतावादी समाजशास्त्रियों का विचार था। अगला है, सिद्धांतवादियों की समीक्षात्मक संप्रदाय आर्थिक निश्चयवाद तथा सामाजिक जीवन के अन्य पहलुओं का असंतुलन किस प्रकार ठीक करता है? आर्थिक तथा सामाजिक क्षेत्र पर ध्यान केंद्रित करके, आर्थिक तथा ऐतिहासिक क्षेत्र पर ध्यान केंद्रित करके, आर्थिक तथा सांस्कृतिक क्षेत्र पर ध्यान केंद्रित करके, या आर्थिक या उत्पादक क्षेत्र पर ध्यान केंद्रित करके। जो सिद्धांतवादियों का समीक्षात्मक संप्रदाय है वह आर्थिक निश्चयात्मक सामाजिक जीवन के अन्य पहलू को असंतुलन को ठीक करने के लिए आर्थिक तथा सांस्कृतिक क्षेत्रों पर ध्यान केंद्रित करने की सलाह देता है। अगला है, आधुनिक नौकरशाही के विकास में कौन से कारकों का योगदान नहीं है? तो कौन सा कारकों का योगदान नहीं है? वस्तु विनिमय लेन देन की अर्थव्यवस्था का विकास, मुद्रा पर आधारित अर्थव्यवस्था का विकास, प्रशासनिक कार्यों का विकास, कानून तथा वैधानिक गारंटियों का तर्कपूर्ण व्याख्या। तो राइट आंसर जो हो जाएगा, वस्तु विनिमय का लेन देन की अर्थव्यवस्था जो है वह आधुनिक नौकरशाही विकास में योगदान नहीं देती है, यह आदिम समाज में पाई जाने वाली व्यवस्था थी, बाकी सब देते हैं।
अगला है निम्नलिखित को सही जोड़े बनाइए। तो समाज में व्यवहार करने के लिए मान्यता प्राप्त या स्वीकृत तरीके होते हैं, या किसने चर्चा की है? तो इसकी चर्चा की है मैकाइवर ने। रिवाजों को निर्दिष्ट करने के लिए एक सामान्य अभिव्यक्ति की बात कौन करते हैं? तो समान अभिव्यक्ति की बात करते हैं आगबर्न। दैनिक जीवन के व्यवहार ढांचे का अध्ययन कौन करते हैं? तो इसके गिलिंग एंड गिलिंग है। और वर्ग के सदस्यों के क्रियाकलाप को समान साधारण आदतों की चर्चा कौन करते हैं? रिउटर। तो यहाँ हो जाएगा ए का सेकंड, बी का वन, सी का थर्ड और डी का फोर्थ। राइट आंसर हो जाएगा ए, ए का सेकंड, बी का वन, सी का थर्ड और डी का फोर्थ। अगला है मानव का सांस्कृतिक जीवन आर्थिक व्यवस्था का प्रतिबिंब है। कथन दिया है कि मानव का सांस्कृतिक जीवन जो है आर्थिक व्यवस्था का प्रतिबिंब है। कारण दिया है कि उत्पादन का ढंग आर्थिक दशा से तय होता है। तो नीचे दिए गए कोड से सही उत्तर का चयन करना है। दोनों सही हैं और सही व्याख्या करता है। दोनों सही हैं परंतु सही व्याख्या नहीं करता है। ए सही है परंतु आर गलत है। ए गलत है परंतु आर सही है। तो यहाँ राइट आंसर जो हो जाएगा ए हमारा दोनों सही है और सही व्याख्या कर रहा है कि मानव की जो सांस्कृतिक जीवन है वह आर्थिक व्यवस्था के ऊपर निर्भर करती है, क्योंकि जो उत्पादन का ढंग है वह आर्थिक दशा को तय करता है। अगला है नीचे दिए गए कथनों को एक अभिकथन है दूसरे का कारण कहा गया, तो इसको जो है हमें देखना है। तो अभिकथन है कि समाजवाद एक ऐसी आर्थिक व्यवस्था है जिसे उत्पादन एवं वितरण के साधनों पर राज्य का स्वामित्व होता है। आर्थिक क्रिया का परम उद्देश्य लाभ अर्जित करना नहीं होता है। तो इसमें से कौन सा कथन सही है? तो यहाँ राइट आंसर जो हो जाएगा वह ए होगा, दोनों सही है और सही व्याख्या है कि समाजवाद एक ऐसी दशा, ऐसी आर्थिक व्यवस्था है जिसमें उत्पादन एवं वितरण साधनों राज्य का स्वामित्व होता है और इसमें जो क्रियाएं होती हैं आर्थिक लाभ के लिए नहीं होती, अर्थात पूंजीवादी जो व्यवस्था होती है उसमें आर्थिक लाभ के लिए क्रियाएं होती हैं, लेकिन यहाँ पे जो होता है वो आर्थिक लाभ के लिए या व्यक्तिगत लाभ के लिए क्रियाएं नहीं की जाती हैं। अगला है दहेज की समस्या उस समाज से ज़्यादा गंभीर नहीं है जहाँ पितृ व्यवस्था है, मातृ व्यवस्था है, पितृ स्थानिक व्यवस्था है या उपर्युक्त में से कोई नहीं। तो दहेज की समस्या कहाँ नहीं देखी जाती है? तो मातृ वंशज जो व्यवस्था पाई जाती है, मातृसत्तात्मक व्यवस्था जो पाई जाती है, उसमें दहेज वाली समस्या गंभीर रूप से नहीं देखा जाता है। लेकिन पितृ वंशज या पितृसत्तात्मक व्यवस्था या में दहेज प्रथा आज के समय में बहुत बड़ी गंभीर समस्या के रूप में देखी जाती है। तो दक्षिण भारत में खास करके मातृवंशी समाज ज़्यादा पाए जाते हैं, जहाँ नायर में वधु मूल्य अर्थात वधुओं को मूल्य देकर लिया जाता है और नहीं दहेज। वहीं नायर में एक मातृसत्तात्मक होती है, इसमें मुलाकाती पति प्रथा पाई जाती है और इसमें जो कुछ अपने मन से भेंट करते हैं वही होता है। तो आज की वीडियो यहीं समाप्त करते हैं। वीडियो को लाइक एंड शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।